हालो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को मिट्टी से एक बहुती शांदर सा एक बैल बने के दिखाऊंगा इससे पहले भी मैंने काव बनाना और भी बहुत सरा एनिमल्स कैसे बनाते हैं उसका भी वीडियो मैंने बना रखा है मेरे इस चैनल पर तो आप लोगों ने अगर अभी तक वो वीडियोस नहीं देखा है तो आप लोग जुरूरे में चैनल को चेक किजिए आपको पॉस्रा एनिमल्स मेकिंग का वीडियो वहाँ पर मिल जाएगा तो गैस अभी आज हम बनाएंगे मिट्टी से एक बुल यानि की बैल तो गैस आज का इस वीडियो में जो सबसे खास बात है वो यह है कि आज का यह जो हम क्ली मोडलिंग कर रहे हैं इसमें मैं कोई भी स्ट्राक्चर या फिर कोई भी आर्मेचर मैं इसके अंदर में नहीं दूँगा मतलब यह डाइरेक्ट मिट्टी से ही बनेगा तो गैस यह जो अभी जो प्रोसेस चल रहा है यह अभी में मेजर्मेंट कर रहा है मतलब यह जो बैल में बना रहा हो इस बैल का मिजर्मेंट कैसा होगा कहां पे बैर होगा बैल का शेप कैसा होगा ठीक है बैल का सर कहां पे रहोगा कितना बड़ा होगा तो इसको कहते है मिजर्मेंट तो आभी में वही मिजर्मेंट कर रहा हूँ ठीक है दोस्तो जब भी आप कोई मिटी से क्लिय मोडलिंग करेंगे तो आपको मिटी बहुत ही सोच समझ कर चूज करना चाहिए अभी आप लोग मुझे जो मिटी दौल ना हुआ आप देख रहे हैं यह जो मिटी है ही नेच्रल मिटी है मतलब जो मिट्टी हमारी जमीन पर देती है तो वही मिट्टी मैं अच्छे तरह से ready कर लिया है clear modeling के लिया तो अगर आप भी चाहते हैं कि ये जो मिट्टी है में कैसे ready किया हूँ तो इसके लिए मैंने दो अलग से वीडियो बना हुआ है एक वीडियो में मैंने दिखाया है कि किस तरीके से आप मिट्टी को चूस कर सकते ही और दूसरा वीडियो है कि आप मिट्टी को कैसे बना सकते ही तो वो दूनों वीडियो ही मेरे चैनल पर अबलेबल है आप जाके देख सकते हैं आई होप वो वीडियो आप लोगो को बहुत ही हेल्फुल करेगा कोई भी मिट्टी को चूस करने में क्योंकि देखिए अगर आप मिट्टी ढंग से चूस नहीं करेंगे तो आप चाहे कितनी भी अच्छे तरसे क्ले मोडलिंग बना ले वो जब सूग जाएगा बाद में तब वो क्रैक हो जाएगा तो इसे लिए मिट्टी चूस करना बहुत important है और उसके बाद दूसरा जो चीज important है वो है आपका clay instrument मतलब जीस instrument से आप clay modeling करेंगे clay modeling में हम लोग अपने हाथों से ही बनाते है मतलब सबसे पहला जी Instrument है वो आमारी हाथ है हम हाथों से ही सब कुछ बनाते हैं लेकिन जहापर हमारी उंगलिया नहीं पहुचती है ऐसी Clay Modeling में बहुत ही छोटा-छोटा जगा होता है जहापर हमारे उंगलिया नहीं पहुचती है वह आपार हमें चाहिए क्ले इंस्ट्रूमेंट और यही क्ले इंस्ट्रूमेंट बहुत ही मदद करती है हमारे क्ले मॉडलिंग को और बैतर बाने के लिए तो इसके लिए आपको क्ले टूल्स भी चाहिए और वो भी अच्छा सा लेकिन हम मेंसे बहुत सा लोग बहुत ही महा महेंगे Clay Tools effort नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं आप लोग के लिए ऐसा बहुत सरा Clay Tools available है जो कि बहुत सस्ता है लेकिन अच्छा भी है जो मैं जो Clay Tools यूज़ करता हूँ वो भी बहुत सस्ता है और बहुत अच्छा है तो आप लोग उस Clay Tools को यूज़ कर सकते अगर आपको वो Clay Tools बाई करना है तो अब description box पर जाईए वहाँ पर उस Clay Tools का लिंक आपको मिल जाएगा वहाँ से आप इसको बाई कर सकते हैं दोस्तो वीडियो में आगे बनने से पहले मैं आप लोगों को मेरी वेबसाइट के बार में बातना चाहूंगा ये मेरी वेबसाइट है जिसका नामे बिश्शुनत आर्ट डॉट इन यहापर आप लोगों को बहुती कम प्राइज में बहुती संदर और बहुती अच्छा- कोटा और भी आदर्स मेंटेरियल का मूर्ति मिलेगा तो डिसक्रिप्शन बॉक्स पर मेरी वेबसाइट का लिंक है अब जरूद जाईए और आपना फेबरीट मूर्ति का ओर्डर बुक कीजिए सो दोस्तों आप लोग डिसक्रिप्शन बॉक्स एक बार जरूद चेक कीजिएगा क्योंकि डिसक्रिप्शन बॉक्स पर मैंने इस वीडियो के बारे में बहुत सरा इंफॉर्मेशन दे राखा है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मेरी फेस्बूक का लिंक है इंस्टरगाम का लिंक है आप मुझे फेस्बूक और इंस्टरगाम पर फॉलो कीजिए अगर आपको मुझसे कोई भी बात करना है तो आप मुझे इंस्ट्रेगाम पर या फिर फेस्बूक पर मैसेज भी कर सकते हैं मैं इंस्ट्रेगाम पर सभी का मैसेज रिप्ले देने की कोशिश करता हूँ कि कि सोद्र दो स्थो जो लोग बिगिनर से जो लोग अभी नया-नया क्ले मोडलिंग सेख रहा हैं उनके लिए आज का यह वीडियो है यह बहुत ह्या है क्योंकि आज का यह जो क्ले मोडलिंग है इसका जो subject है मतलब जो गाई यह बहुत एक आसान सा subject है मतलब इस में देखी आप कोई भी complicated चीज यहां पर नहीं है simple सी यहां पर एक guy बैटा है यह तो guy तो नहीं है एक bell है तो simple से यहां पर एक bell बैठे है और आपको उसको बनाना है ठीक है आप इसके अंदर आपका creativity है कि कि आप इसको कितना अच्छे से बना सकते और इसका plus point भी है कि यह जो guy है यह जैसे बैठा हुआ है आपको इसको बारने के लिए कोई भी structure की भी ज़रुद नहीं है क्योंकि यह guy इसका फूरा जो body है यह जमीन से touch है इसलिए इसको कोई भी structure बारने के आपको ज़रुद भी नहीं है ठीक अगर एक guy घरा होता अपने चारो पैर के उपर तो वहाँ पे आपको structure देना पड़ता ठीक है बिगिनर्स के लिए मेरा यही advice है कि आप शुरू शुरू में पहले जो simple simple चीज़े है जो की आसान है उसको पहले मिट्टी से बनेए अगर आप शुरू में ही complicated चीज़े try करेंगे और बाइचन वह अगर ठीक से ना हो पाए तो वहाँ पर आप डी मोटिवेट हो जाएंगे और आपको दुबारा से clay modeling करने की money नहीं करेगा तो इसलिए शुरू में simple से चीज़े से के यह जो गाय हो गया इसके अलाबा कोई भी animal हो गया animal बनाना बहुत आसान होता है क्योंकि animal में ज्यादा complicated चीज़े नहीं होती है ज्यादतर मतलब सभी animals नहीं है जैसा कि एक डाइनसार हो गया उसको आपको दो पैर कोपर बनाना पड़ेगा उसको तो आप ऐसे लेटा हुआ नहीं बना सकते नहीं बना सकते है लेकिन लेटा ह इसी चीज़े है उसको पहले बनाई है और उसको जब आप बहुत ही परफेक्ट तरीके से बनाना सीख जाएंगे तो आपके अंदर बहुत ही confidence भी आ जाएगा और उसके बाद आप अगर हो सकते तो धीरे धीरे जो और भी complicated चीज़े है और भी complicated subject है उसके उपर आप experiment कर सकत तो guys मैं उम्मीद करता हूँ कि यह जो वीडियो आप अभी देख रहा है यह आप ध्यान से देखें के इस वीडियो को और इसको देखने के बाद आप भी आपके घर में इस bell को बारने के कोशिश करेंगे मिट्टी से अगर आप सीख रहा है तो आपको यह करना भी चाहिए आपको हर दिन प्रैक्टिस करना चाहिए कुछ ना कुछ तो आपको डेली मिट्टी से बार नहीं चाहिए यह रूल है आपको अगर कुछ सीखना है तो उसका प्रैक्टिस आपको डेली ही करना पड़ेगा करने प्राइब से बार नहीं हम्यार को डेली मिट्टीस करना पड़ेगा कि अगर प्राइब सीखने मिट्र में चाहिए बारेगा कि विदूदीस करना चाहिए झाल झाल तो दोस्तों अभी आप लोग देख रहे हैं कि हमारा आज का यह जो ग्ले मॉडलिंग है जो एक बैल है यह लगबक कंप्लीट हो गया है ठीक है अभी इसको क्लीनिक करना होगा तो गैस अभी यह जो देख रहा है अभी जो मैं स्प्रे कर रहा हूँ यह वाटर है पानी है इस तो इसको अभी ब्राशिंग कर रहा हूँ ठीक है यह जब ब्राशिंग प्रॉसेश है यह सबसे लास्ट में होता है तो यह देखिए तो यह जब ब्राशिंग करना हो जाएगा तब हमारा यह क्ले मॉडलिंग है यह कम्पलीट हो जाएगा तो यह जब ब्राशिंग कर दो जाएगा सो गाइस कम्पलीट हो गए हमारा आज का क्ले मॉडलिंग यह वीडियो अगर आपको अच्छे लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक करना मत बुलना और चैनल को अगर सब्सक्राइब ने किया है तो ज़रू सब्सक्राइब कर देना सो फ्रेंज तैंक्स वर वचिं इस विडियो